हलो फेंड्स आप सभी का दपूल टेक्निक क्लासेश के यूटीब चैनल पे एक वाट फीड से स्वागत है जैसा कि आप लोग जानते हैं दपूल टेक्निक क्लासेश अस्पेशल फूर इलेक्ट्रोनिक्स इंजिनियरिंग के लिए वर्क करती है चाहे निउस लेवस हो इलेक प्रोनिक्स इंजिनियरिंग पे और इस फोकस के साथ अभी तक के आपको सारी चीजे अच्छे तरीके से आपको देती आई है बस इस बार लास्ट जाते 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 जो सिक्स समेस्टर स्टूडेंट है उनके लिए मैं आपको ये कहने बाला हूँ कि अभी आप इधर उध इधर की बातों में आए अपना पूरा फोकस प्रहाई पे लगाए अब कहीं भी कोर्स पर्चेस करें इससे कोई मतलब नएं बट आप पढ़ें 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 क्या बात है सब qu constantly इतना ना वार क्यों बोल रहा है हम नहीं बोल रहें ये holding आपको बोल रहा है कि सब दिन बदमासी करोगे चलेगा लेकिन six semester में आपको इधर उधर घुमने का मौका आपको नहीं मिलेगा ऐसा क्यों बोल रहा है सर क्या बात हो गया इतने दिन से तो आप सांग बैठे हुए थे क्या बात हो गया जो आज इतना एकदम प्रेशर में लिए special rule लगू हुआ है जैसा कि आप पीछे देख रहे हूँ है क्या लिखा हुआ है जो आप देखिए इसको समझ सकते हैं अब पढ़िए इसको एक बार उसके बाद देखिए आपके अंदर में एक अलग तरह का मन्य आएगा क्या है important information इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि six semester नव है वो six semester बताता है यह मैं नहीं बोलता हूं यह हमारे यहां के एक महान ने बक्तब्य है विरासर उनका कहना है और उनका यह मानना है और यह 100% सत्य भी है क्यों हो बाबू क्योंकि आपका जो यह खुआ है ना कि हम मतलब फाइनल में पास करेंगे उसके बाद हम जेई का तय जारी करेंगे इस रो जाएंगे डियाडी हो जाएंगे पदा चला कि आपने six semester में थोड़ी सी चुक कर दी और आप six semester में बैठे पड़े हैं क्या हूं ऐसा क्यों तो ऐसा इसलिए क्योंकि यहां पर एकदम साफ साफ आपको सब्दों में लिखा हुआ है कि six semester में अगर एक सब्जेक्ट में भी कहरी लगेगा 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 और आपको मैं बार-बार कहता हूँ कि college कोई भी हो धमागा electronics वालों का होना चाहिए और धमागा करने के लिए जो जुनून जजबा आपको चाहिए वो आपको प्रहाई में करके दिखाना है लिखना है पढ़ना है बार-बार लिख लिख के practice करना है वो exam सुरू होने के 10 दिन पहले नहीं आज से ही आपको करना पड़ेगा क्योंकि ये six semester है six semester है six semester है और इसके लिए आपको क्या करना होगा या भली भाती जानते हैं आप भली भाती परिचित हैं इससे कि बिना मेहनत के कुछ मिलने वाला नहीं है इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि जहां कहीं भी है जहां कहीं भी आपको पढ़ना है decide किजे और प्रहाई शुरू कर दिजे क्योंकि समय बहुत कम है दोस्ट ये एक दो मन्त ऐसे ऐसे कैसे कैसे बिर जाता है पता नहीं चलता और अभी गर्मी के दिनों की छुटियां में आप बिताओगे घर पे जाओगे एक सब्ता दो सब्ता ऐसे ही पार हो जाएगा और उसके बाद फिर पस्ता आओगे तो इन सारी चीजों को समझे पाच पेपर है निव पेपर है और निव पेपर में जानते हैं कितनी सारी प्रोब्लम किरियेट होती है प्रहाई करने में तो उन सारी दिक्तों से बचने के लिए आपको क्या करना है एक सब्जेक्ट में भी कहिरे लएगा सिक्स समेस्टर में पाचो पेपर का एक्जाम देना पड़ेगा इन दोवर काम एक तरह से कहिए कि आपको मेहनत थोड़ी से चुक किजेगा किसी भी पेपर में चुक सिक्स समेश्टर की आगर बाते में करूं तो सिक्स समेश्टर में मैंने आप लोग को बताया है सिक्स समेश्टर एक ऐसा समेश्टर है जिसमें आप अच्छा प्रदर्सल आपको बहुत एस्पेसल है क्यों क्योंकि इसके सिक्स समेश्टर की जो आपका वैल्यूएशन है व इसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते लेकिन आपको मैं एक बहुत ही most important बाते बताने वाला हूँ कि 6th semester का पूरा का पूरा marks final year के आपके marks sheet में add होने वाला है ऐसा क्या है sir तो जी हाँ एक से लेके 5th semester के जितने भी आपने marks पाएं उसका 40% और उसके बार 6th semester का पूरा का पूरा 100% जो भी आप पाओगे वो add हो करके आपका final marks sheet बनेगा total marks जो होते हैं वो ये add करके वो total 250 होते हैं अब 250 के total marks में आप कितना प्राप्त करोगे 1 to 5th तो आपका decide हो चुका है लेकिन last semester आपका पूरा का पूरा जो आपका marks है वो decide आपको करना है और ये decide कैसा होगा आपके मे practice करोगे आप उसके बलबूते होगा और इसके लिए आपको क्या करना है दोस्त वो आप भली भाती जानते हैं एक भी पल आप गवायोगे तो उसका खामियाजा भूग दोगे और ये आपको अंदाज हो जाता आपको आहसास हो जाता है अपने अंदर से एक आवाज आती है नहीं हमने time को गवा दिया है और वो exam के time में वही जो है ना pressure आपको कुछ करने नहीं देता है अपके वो pressure हावी हो जाता है और आपका exam में गड़बडा आ जाता है तो ऐसी भूल अभी तक के semester में आपने की आपको चाहत है कि हम अच्छा marks लाएं 70% लाएं 75% लाएं तो ज जी जान लगा दिजे इस एक semester में जोग दिजे अपने आपको काम्यावी की बुलंदियों में और उसके लिए आपको मिहनत करना होगा जी जान लगाना होगा पेन और पेपर ले करके practice करना होगा और उस practice के बलबूते आपको कुछ कर गुजरने की अपने अंदर दिल में आग लगानी होगी और उस आग को पूरे एक्जाम तक जब तक एक्जाम न हो जाए तब तक उसका धधक न होगा तब जाके आप कुछ कर पाईएगा तो यह जो सीख सेमेश्टर का जो पाचो पेपर है दोस्त बहुत इंपोर्टेंट आपका पेपर है इलेक्ट्रोनिक्स इ आप डिसाइड हो गया इसमें आप कोई चेंज़ नहीं कर सकते लेकिन इस सीख सेमेश्टर का मार्ग्स में आप पेपेपेंड करता कि आप कितना पाऊगे इस साखे साथ-सौ के नंबर में आप कितना स्कोर करोगे यह आप पेपेंड करता और इसके लिए आपको मेहनत करन नए पेपर हैं उनमें आपको समय देना पड़ेगा और क्यों देना पड़ेगा यह आप भली बाती जानते हैं फिट समेश्टर की जो आपके साथ परिसानिया हुई लास्ट समय में आपके उपर जो प्रेसर आए उन सारे प्रेसरों से बचे और आपको मैं बता देता हूँ आप एक्जाम के टाइम में एकदम पूरे आत्मे विश्वास कॉन्फिडेन्स लेबल के साथ लवरेज होके एक्जाम देने जाते हो और एक्जाम में अच्छा करके आते हो तो इन ही सब सब्दों के साथ मैं यही कहना चाहता हूँ मैं आपको यही कहने आ रहा था तो इन सारी बातों को आप ध्यान में रखते हुए आपको क्यों पढ़ना है यह मैंने आपको बताया तो आप देर ना करे अपने आपर प्राइस का आपी इस्तमाल करे दपल डेक्नी क्लासे के साथ जुड़े अगर आप इलेक्टोनिक्स ब जब भी आप दपल डेक्नी क्लासे के साथ जुड़ सकते हैं अपको क्या है प्राइस क्या है कैसे है उसके लिए आपको संपर करने के लिए आपको एक इंभरसल नमपर है हमारे यहां का वो आपको पता ही है और वो नमपर है 9204047883 इस नमबर पर को लगाएं और सारा इंफोर्मेशन चंद मिन्टों में अपने पास पाएं इस नमबर पर फोन लगाएं सारा इंफोर्मेशन अपने पास चंद मिन्टों में पाएं और पने रहें दपल डेक्नी क्लासे के साथ क्योंको दपल डेक्नी क्लासे है कि आपको एक या unit wise VBI question देना हो, इसके साथ exam के time में revision करवाना हो, ये सारी facility आपको देती है, आपको objective VBI point of view से उसको Qs के रुप में आपको देती है, और ये सारी चीजों से ही आपका result अच्छा होता है, आपका growth अच्छा होता है, आपके subject पे पकड़ अच्छे होते हैं, और जो प्रहाया जाता है, उसी में साथ के exam में आता है, ये आप लोग भली भाती जानते हैं, तो देर ना करें, कहीं ये मौका चुपने जाए, 30 अपरेल का जो offer price है, आप लोग के लिए 6 semester student के लिए offer price 30 अपरेल तक, 30 अपरेल तक जो आपका है offer price 30 अपरेल तक 6 semester के लिए, वो कितना है दोस तो वो है 1599 रुपया, मात्र 1599 रुपया में, 4 semester के लिए कितना है दोस्ट, 4 semester के लिए है आपका 1799 रुपया, और क्या है second semester, second semester के लिए कितना है, तो second semester के लिए 1499 रुपया, अगर आप चाहते हैं कि हम offer price का इस्तेमाल करें तो आप भली बाती करें उसके बाद भी आमारे यहां course अब लेवल हुएं तो उसके बाद थोड़ा सा आपको थोड़ा सा जादा आपको खर्च करना पड़ेगा क्यों इसका आप जानते हैं क्योंकि offer आपका समाप्त हो जागा तो देर ना करें जो कुछ चंद घंटे बचे हुए हैं इस offer price के लिए इसमें आएं और जुले और अपने paper में carry लगाने का जो यह है डर जो आपके अंदर में लग रहा है कि कैसे करेंगे क्या करेंगे वो हमार साथ साजा करें उसकी जिम्मेवारी हमें दे हम उस जिम्मेवारी को भली भाती परक्ते हैं जानते हैं समझते हैं और आपको हरे एक समय पे जब भी दिक्कत हो आपके साथ आपके साथ खड़े रहते हैं और इसका यह record है 2020 से लेकर के 2023 तक का जो सफर्द पुलेगिंग क्ला कarRO को कहूंगा कि महनत सफलता की कुझी है आपको महनत करना पड़ेगा चाहे आज करे कल करे करना पड़ेगा जो कुछ भी पढ़ रहे हैं वही आपकी पुंजी है और महरस अफलता की कुंजी है और इसी सब्दों के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे दाइंट करता हूँ किसी भी तरह का किसी भी डॉट को कंप्लीट करने के लिए उस डॉट का सोलूशन पाने के लिए आप इस नंबर पे कॉंटेक्ट कर सकते हैं 9204047883 इस नंबर पे आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं और किसी भी डॉट को एकदम चंद मिन्टों में दूर कर सकते हैं तो चलिए मिल रहे दपूल टेखनीक क्लासेस के साथ